कववे के बीच कबूतर की कहानी एक बार एक किसान ने अपने खेत में मक्का बोया फसल अच्छी हुई लेकिन कववे का जुन रोज आकर उसे बरबाद करने लगा किसान परिशान था उसने कववे को भगाने की बहुत कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो पाया एक दिन सुबा सुबा सारे कववे मक्के की खेत में धाबा बोलने की तयारी में थे एक कबूतर उनके पास आया और बोला मित्रो क्या मैं भी तुम्हारे साथ मक्के के खेत में चल सकता हूं क्यों नहीं कहकर कववे ने उसे अपने साथ ले लिया उस दिन किसान ने कववे को पकड़ने के लिए खेत में जाल बिछाया था जैसे ही वे सब खेत में उत्रे किसान के बिछाये जाल में फस गय और कबुतर भी फस गया किसान जब कववे को मारने के लिए आया तो जाल में कबुतर को भी फसा हुआ पाया और वो बोला कबुतर तुमने गलत संगत्ती कर ली थी अब तुमें इसका फल भुगतना ही पड़ेगा कवे के साथ कबुतर भी मारा गया दोस्तों इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि गलत संगत की कीमत चुकाने ही पड़ती है इसलिए सोच समझ कर संगती करें तो दोस्तो आज की ये कहानी कैसी लगी कमेंट द्वारत जरूर बताएं और हाँ मेरे चनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद